जन्वरी का महीना खत्म हो चुका है, मगर जन्वरी के जाते जाते बारिश देखने को मिली, बारिश का ये दौर फरवरी की शुरुआत तक भी देखने को मिला, फरवरी की पहले ही तारिक को आस्मान में बादल चाये रही, दिल्ली समेत आसपास के लाकों में जमाजम बारि के साथ हो चुकी है ऐसे में आईए जानते हैं कि फरवरी के पहले हफते में मौसम का मिज़ास कैसा रहने वाला है मौसम विभाग के ताजब डेट के मुताबिक दिल्ली को अभी बारिश से कोई राहत नहीं मिलने वाली है एक फरवरी को शुरू हुई बारिश का दौर अभी जारी रहेगा दिल्ली के कई इलाकों में गरच के साथ हलकी से मध्यम तीवर्टा की बारिश के आसार है इसमें नरेला, बवाना, अलिपूर, बुराडी, रोहिनी, करावल नगर शामिल है वहीं, NCR में लोनी देहात, हिडन एएफ स्टेशन, बाहदुरगड, गाजेबाद, इंदीरापूरम, छप्रोला, नोईडा, गुरुग्रा, मानिसर में हलकी से मध्यम तीवर्टा के साथ गरच के साथ बारिश होगी इसके लावा हर्याना के मेहम, रोहतक, चर्की दादरी, मतनहेल, जजर, फरूकनगर, कोसली में और उत्तरप्रदिश के साहरनपूर, गंगोह, देवबंद, मुझफरनगर, बिजनौर, खतोली, हस्तीनापूर, चांदपूर, दोराला, मेरट, किठोर, अमरोहा, गड़मु कुछ राहत मिली है, राजानी में आज नियूंतम तापमान बढ़कर 12 डिग्री और अधिक्तम तापमान, 19 डिग्री सेल्सियस दर्च क्या जा सकता है, लेकिन दो फरवरी को एक बार फिर घना कोहरा वापिस कर सकता है, और एक बार फिर तापमान में कमी के साथ ठंड बढ दिल्ली के मौसम पर भी दिखेगा, शिकरवार की सुबा घने कोहरे के आसार जोदाएगे, शनिवार को फिर दिल्ली में बूना बांदी की संभावरा है, शनिवार के बाद कोहरे की स्तिती में कमी आईगी और तापमान में हलका इजाफा होगा, दिल्ली में 3 जनवरी शनि याके वालों को ठंड और कहरे से राहत की कोई उमीद नहीं है, यहाँ फरवरी में भी जनवरी जैसा हाल देखने को मिलेगा, खैर इस कवर में इतना इस कवर को लेकर आपके क्यार आईए, आप हमें कमिंस सेक्शन में ज़रूर बताइए, वीडियो अगर पसंद आया हो त करना ना भूले, बाकि दैश और दुनिया की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहें न्यूस नैशन का डिजिटल प्लाटफर्म